To my channel friends. आज के इस वीडियो में मैं आपको हैवी पटियाला, सपना चौधरी कट पटियाला यानी कि खजूरी पटियाला का कटिंग और स्टिचिंग बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए ये हमने तीन मीटर का फैब्रिक लिया है सलवार के लिए। तो चलिए इसकी कटिंग करते हैं। तो फुल कटिंग बताने वाली हूँ और स्टिचिंग भी बताने वाली हूँ। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो हम कटिंग कैसे करेंगे तो चलिए वो देखते हैं। तो सलवार की लंबाई है अड़तीस इंच, पूरी कंप्लीट अड़तीस इंच का हमें पटियाला बनानी है। तो इसको हम ओपन करेंगे। तो इस टाइप से हमने ओपन कर लिया है, इसको कर लिया है डबल ये, तो ये डबल फैब्रिक हो गया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, हमारा कंप्लीट लंबाई अड़तीस इंच है, तो ऊपर हम अड़तीस यहाँ है तो हम इतना छः इंच ऊपर यहाँ से बढ़ा के कट कर लेंगे। ये अड़तीस, सात इंच हम ऊपर बढ़ा लेंगे ये। तो इतना हमारा पूरा कंप्लीट लंबाई है। यहाँ पे कमर का पट्टी ज्वाइंट होगा तो यहाँ पे हम मार्क लगाएंगे। ये इस मार्किंग को हम सीधा ड्रॉ कर लेंगे इस तरीके से ये। अब इसमें हमें क्या करना है, बीच वाला पार्ट्स जो होता है मेन पार्ट्स वो निकालना है। तो यहाँ से हम कटिंग पहले कर लेते हैं। तो ये हो गई हमारी बीच वाली पार्ट्स। अब हमें इसमें पोचा हमारी कितनी इंच की रखनी है वो, तो यहाँ से हम चौदह इंच का पोचा रखेंगे। तो यहाँ से चौदह पे मार्क लगाएंगे, फिर यहाँ से चौदह पे मार्क लगाएंगे ये, और इस लाइनिंग को हम सीधा ड्रॉ करेंगे। ये देखिए, तो इस लाइनिंग को सीधा मार्क कर लेते हैं। ये देखिए, तो ये हमने मार्किंग कर लिया। अब यहाँ से इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ से हम कट करते हैं। तो यहाँ से हमने कट कर लिया। अब यहाँ से ये वाले पार्ट्स को खोल देंगे। तो ये पार्ट्स को हम खोल देते हैं फ्रेंड्स, ये वाले पार्ट्स को खोल देते हैं, यानी ये ज्वाइंट जो है इसको हम अलग अलग करेंगे तो दोनों पल्ला हमारा निकल जाएगा। तो यहाँ से हम अलग अलग कर लेते हैं। तो काफी कमेंट्स आ रही थी कि हमें खजूरी सलवार की कटिंग स्टिचिंग बताइए, तो आज उसी की मैं कटिंग स्टिचिंग बताने वाली हूँ।
ये देखिए, तो ये हो गया बीच वाला पार्ट्स। अब मेन होती है कली की कटिंग। ये बीच वाला हो गया। अब कली कटिंग करेंगे इस कैसे, तो वो देखिए। तो कभी भी अगर ये वाला पार्ट्स को आप ज़्यादा चौड़ा नहीं कटिंग करेंगे, आप तेरह चौदह पंद्रह उससे ज़्यादा तो आप बिल्कुल भी ना कटिंग करें। तो अब चलिए अब कली की कटिंग करते हैं। इस वाले पार्ट्स को हटा लेते हैं। अब कली कटिंग करते हैं। तो देखिए हम कली कटिंग कैसे करेंगे। तो ये वाले फैब्रिक को डबल करेंगे, तो इसको हम डबल कर लेते हैं इस तरीके से डबल करके, क्योंकि चारों पल्ला एक बार में ही निकल जाए इसलिए हम इसको डबल करेंगे। तो इसको अच्छे से डबल करके बैठा फैब्रिक बचा है उसको हमने इस तरीके से डबल करके बिछा लिया है। तो अब हम इसमें कली की कटिंग करेंगे। तो दोनों कली हमें एक बार में ही निकालना है, चार कली निकालना है। तो जो फैब्रिक बचा है उसको देखिए इस टाइप से हमने डबल करके बिछा लिया है। अब हम इसकी वहां से देखेंगे इसकी लेंथ। तो हमारी सलवार की लेंथ मेन वाले पार्ट्स इकतीस इंच है। तो यहाँ पे मार्क लगा लेंगे, एक मार्किंग इस तरीके से। अब हम टेप की हेल्प से यहाँ से उस कोना को मिलाएंगे। तो हम टेप की हेल्प से मिला लेते हैं और टेप को रख करके टेप को इस कोना से उस कोना के पास तक रख लिया है। अब इसको हम मिलाएंगे कैसे वो देखिए। तो यहाँ से हम इसको मिलाते हैं और मार्क लगा लेते हैं। इसी मार्किंग से हमें कटिंग करना है। तो ये मार्किंग हम इस तरीके से लगाएंगे इसी टेप की हेल्प से, इस तरीके से। ये देखिए, अब इसी तरीके से तिरछा हमें कटिंग करना है। जहां से हम मार्किंग लगाया है वही मार्किंग से हमें कटिंग करना है। तो हम यहाँ से कटिंग करेंगे इसकी। ये मार्किंग बिल्कुल सही वाला है। तो इस तरीके से इजीली आप कली की कटिंग कर सकते हो। तो इससे खजूरी सलवार बहुत प्यारा बनेगी। तो हम कटिंग कली की कर लेते हैं यहाँ से। बनने पे बहुत खूबसूरत ये सलवार लगेगी। जितना भी फैब्रिक बचता है आप इसी तरीके से कटिंग कर सकते हो। ये बहुत हैवी वाली बनेगी खजूरी सलवार। ये देखिए, बंद वाले साइड को खोल देंगे। तो इधर बंद वाला है तो इसको हम ओपन करते हैं। तो इधर बंद वाले साइड को खोलेंगे अच्छी तरीके से।
इस टाइप से। तो इसी टाइप से हम कलियों की कटिंग करते हैं। ये फिर ये है बंद वाला साइड, इसको खोलेंगे। तो इसी टाइप से हम कली की कटिंग करते हैं। तो मैं सीधा करके दिखाती हूँ। ये देखिए, जितना भी आपके पास कपड़ा है उतना का आप कली कटिंग कर सकते हैं। तो यहाँ हमने कटिंग कर लिया है। अब कली लगेगी कैसे वो देखिए। तो हमने एक साइड का इसको हटा लेना है और ये वाला पकड़ना है। अगर आपको आसन ज्यादा रखनी है तो वहां से आप बढ़ा सकते हैं। अब ये हमने जो मेन वाला पार्ट्स कट किया था उसको हम इसमें ज्वाइंट लगाएंगे। ये तो वो मैं दिखा रही हूँ। ये वाले को हम इसमें ज्वाइंट अच्छे तरीके से लगा लेंगे। देखिए इसमें हम दोनों को ज्वाइंट लगाएंगे। तो चलिए मैं इसको इस तरीके से ज्वाइंट लगाऊंगी और इसी में हमें खजूरी बनानी है, तो हम इसको इसमें ज्वाइंट करके दिखाते हैं। तो ये हो गया एक पार्ट्स का, ये हम ले लेंगे और ये इसी में हम दोनों को ज्वाइंट करेंगे, दोनों साइड एक एक कली, तो एक इसमें और एक नीचे वाले में। तो मैं मशीन से इसको इसमें ज्वाइंट करके लाती हूँ और फिर दिखाती हूँ। इसी तरीके से दोनों ज्वाइंट हो गए। तो चलिए मशीन पे चलते हैं और सारे को ज्वाइंट करते हैं। तो सारे को इकट्ठा हमने कर लिया। अब मैं मशीन पे चलती हूँ और सारे को स्टिचिंग करके दिखाऊंगी। ये बीच वाला पार्ट्स ले लिया ये, और इसके ऊपर डाल देते हैं कली। तो हम कली की ज्वाइंट कर लेंगे। तो इस कली को हम हाफ हाफ इंच पकड़ते हुए सिलाई लगाते हैं एक साइड की। एक साइड की ज्वाइंट कर ली है, ज्वाइंट हो गई। अब दूसरे साइड की कली ज्वाइंट करते हैं। ये देखिए अब एक कली इधर वाले में ज्वाइंट होगी, तो वो मैं दिखाती हूँ। कली को हमें सेट कैसे करना है। तो देखिए इस टाइप से लेना है और दूसरा कली फिर उठाना है। ये दूसरा कली को ये देखिए ये वाले पार्ट्स ले लिए, ये कली ले लिए। अब ये वाले को इसमें ज्वाइंट कर लेते हैं। तो इधर का भी कली ज्वाइंट हो गया, इधर का भी हो गया। मैं दिखा रही हूँ कैसे ज्वाइंट की हूँ। तो हमने कली डाल ली है, ज्वाइंट कर ली है। अब इस तरीके से इसी में प्लेट्स लगेगी। तो इसी तरीके से हमने दोनों पैर का कलिया ज्वाइंट किया है। तो अब हम नेफा ज्वाइंट करेंगे।
यानी कि आसन, तो ये लेंगे और दूसरे साइड वाला ले लेंगे ये, और दोनों को हम एक साथ ज्वाइंट करेंगे मिलाते हुए बिल्कुल अच्छे तरीके से। तो इस तरीके से यहाँ से यहाँ ज्वाइंट करते हैं और फिर दिखाते हैं अपनी पूरी प्लेट्स डालकर। लेते हैं, एक हमने नीचे एक ऊपर दोनों रख लिया है। अब इस पे हम सिलाई लगा देंगे हाफ हाफ इंच पकड़ते हुए। तो एक साइड का हमने जॉइंट लगा लिया, अब सेम इसी तरह उधर का भी लगा लेते हैं। और नेफा हमने एक साथ जॉइंट कर लिया। अब प्लेट्स डालते हैं। काफ़ी घेर होती है इसलिए हमें इसमें प्लेट्स डालना थोड़ा ध्यान देना है। देखिए इस तरीके से हमें प्लेट्स डालना है। तो यहाँ से हम इस तरीके से तीन इंच पे ढाई पे लगाएंगे मेन वाला प्लेट्स। इसी तरीके से हमें बारीक बारीक प्लेट्स को डालते जाना है। ये देखिए, ये चून का थोड़ा सा हमें ध्यान देनी है। इसी तरीके से सारे को डाल देंगे। काफी घेर होती है इसमें, तो ढाई ढाई इंच का प्लेट्स अंदर की तरफ घुसाते हुए डालनी है। ये देखिए, इसी तरीके से प्लेट्स को डालते जाना है। इस तरीके से लेना है, हाफ इंच अंदर की तरफ रखते हुए दबाते जाना है। हम प्लेट्स डालते डालते पीछे की साइड आ चुके हैं, तो अब हम इधर साइड डाल देंगे। ये देखिए, और एक प्लेट्स लेना है, पीछे की तरफ डाल देना है ये। तो एक प्लेट्स को इसको अच्छे तरीके से पीछे की तरफ डाल देनी है घुसाते हुए। ये तो एक साइड की प्लेट्स होती है कंप्लीट। तो मैं इसको दिखाती हूँ। एक साइड की इस टाइप से प्लेट्स हमने रेडी कर ली। अब हम डालते हैं दूसरी साइड से। तो चलिए अब दूसरी साइड का डालने के लिए हम पीछे की तरफ से लेंगे। तो यहाँ से अब हम लेते हैं पीछे साइड से। एक हमने आगे से लिया था, अब छोटी सी प्लेट्स एक यहाँ पे डाल देंगे। तो इस वाले प्लेट्स को हम इधर साइड से डालेंगे। तो ये छोटा सा प्लेट्स लेना है, इधर देख लेना है कितना है, उतना ही इधर ले लेना है। और इस सारे प्लेट्स को हमें डालते जाना है। इस वाले प्लेट्स को आप इधर से डालेंगे।
और इधर देख लेंगे कितना इंच पे स्टार्टिंग है, तो यहाँ से हम ये नाप लेंगे। यहाँ से हम तीन इंच पे ये, तो अब तीन इंच से यहाँ प्लेट स्टार्टिंग करेंगे ये, और उसी टाइप से हम सारे प्लेट्स को डालते जाएंगे। ये देखिए अब हम डालते जाते हैं अंदर की तरफ घुसाते हुए, जैसे मैंने उधर डाला था। ये खजूरी सलवार बहुत इजी है बनाना, सिर्फ थोड़ा देखने में आपको डिफिकल्ट लगता होगा कि बहुत हार्ड है, बट ये बहुत इजी है। जैसे इधर से अब ये वाले सारे प्लेट्स को हम इसी तरीके से देते जाएंगे, बिल्कुल बराबर। सारे प्लेट्स को इसी टाइप से डालते जाना है। तो सारे प्लेट्स हमने डाल लिया। अब मैं दिखाती हूँ, ये देखिए ये कितना प्यारा कमर बन गया। अब हम इसमें बेल्ट लगाएंगे, वो दिखाएंगे। कमर की पट्टी, तो चलिए बेल्ट लगाते हैं, यानी कि बेल्ट रेडी करते हैं। तो पहले हम यहाँ पे सिलाई लगा देंगे। बेल्ट लगाने के बाद हम पोछा और खजूरी बनाएंगे। अब इसको हम इस टाइप से पलट लेंगे, फिर इधर से घुमाकर सिलाई लगा देंगे। अब ऊपर से हम फोल्ड करेंगे, हम ज्वाइंट लगा के फोल्ड करेंगे ताकि ये छोटा बड़ा नहीं हो। तो मैं लगाती हूँ ज्वाइंट। तो इस टाइप से यहाँ से लेंगे और पूरे गोलाई में हम इसको ज्वाइंट लगा लेंगे। तो यहाँ से हम इस टाइप से लेते हैं और ज्वाइंट लगाते जाते हैं पूरे गोलाई में। हमने ज्वाइंट लगा लिया है इसको। अब इसको हम पलट कर इसके ऊपर एक एक सिलाई लगाएंगे। तो चलिए वो सिलाई लगा लेते हैं। तो इसको अंदर की तरफ पलट देंगे और एक एक सिलाई लगा देंगे अच्छे तरीके से। तो ये सिलाई हम लगा देते हैं। पूरा गोलाई में सिलाई को हमने चला दिया है। अब यहाँ से हम धागे को कर लेंगे कट। अब इसको पलट कर दिखाते हैं। यहाँ पे हम ओपन करेंगे जो जिसमें डोरी लगेगी, तो वो ओपन करते हैं। तो वो देखिए यहाँ से इस टाइप से हम लेंगे, ये इसमें एक कट लगाएंगे जहाँ पे हमने सिलाई लगाया था, छोटा सा, सिर्फ धागा को पकड़ के कट कर देना। अब इधर से आप इलास्टिक भी लगा सकते हैं, चाहे तो आप रबड़ भी डाल सकते हैं या फिर आप डोरी लगा सकते हैं। अब चलिए बेल्ट को सलवार में अटैच करते हैं। अब चलिए कमर की पट्टी जोड़ते हैं, बेल्ट इसमें लगाते हैं। तो यहाँ पे हम हमें इसको इस टाइप से अंदर की तरफ गोलाई में लेना है। यहाँ हम डाल दिए, फिर इस तरीके से अंदर डाल दिए। ध्यान रखना है कि हमारा बिल्कुल बराबर हो।
ये तो ये हमने अंदर में डाल दिया। अब हमें ये मिलाना है यहाँ जहाँ से हमने स्टार्टिंग किया था ये वाले चीज को और यहाँ से ये वाले चीज को। अब दोनों को मिलाते हुए पूरे गोलाई में सिलाई को लगा देनी है। बहुत इजी है बनाना। ये देखिए, तो पूरे गोलाई में लगाते जाते हैं सिलाई, बिल्कुल परफेक्ट आएगा इसी के नाप से। ये देखिए, तो पूरा गोलाई में हमने सिलाई को लगा दिया है। ये देखिए पूरा ये गोलाई रहा बेल्ट का। अब इसको मैं सीधा कर लेती हूँ। ये देखिए, तो बिल्कुल अच्छे तरीके से बेल्ट लगे, चाहे तो आप इस पे सिलाई भी लगा सकते हैं। अब पोंचा बनाते हैं। तो यहाँ हमने बकरम ले लिया है, अब ये सलवार ले लिया, इसके ऊपर रखते हुए एक सिलाई लगा लेते हैं। इस तरीके से रखते हुए सिलाई को लगा देनी है। अब इसको हम इस टाइप से रखते हुए इसको इस टाइप से पलट लेंगे और एक किनारे में सिलाई लगाएंगे। तरीके से इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। जैसे पलटते हुए इसके ऊपर से एक सिलाई और लगा लेते हैं। सिलाई लगा देनी है। तो जो भी डिजाइनिंग आपको बनानी हो इस तरीके से दोनों को बना लीजिएगा। अब एक बीच में हम लगा देते हैं, एक, एक डिजाइनिंग और बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इस टाइप से सिलाई लगा दिया है। ये इसी तरह दोनों को बनाना है। हमने दोनों पोंछा बना लिया, ये भी बना लिया, ये भी बना लिया। अब खजूरी बनाएंगे साइड में। बनाने के लिए हमें यहाँ से लेना है, यहाँ से हम सात इंच पे एक मार्क लगा लेंगे और यहाँ से हम तीन तीन इंच पे मार्क लगाएंगे पूरे में, जहाँ पे हम प्लेट्स डालेंगे। तो इस तरीके से हम तीन तीन इंच पे सारे में प्लेट्स को डाल देते हैं जहाँ पे हम पोचा से खजूरी बनाएंगे। यहाँ से स्टार्ट करते हैं तीन तीन इंच पे। तो इसी तरह पूरे में मार्क लगाएंगे। पूरा हम जिधर से फिटिंग करते हैं उधर तीन तीन इंच पे हमने पूरे में लगा लिया है मार्क। इसी तरह दोनों पल्ला में आगे पीछे दोनों लगाएंगे। हमने छोटे छोटे कट्स भी लगा लिए हैं। अब चलिए इसमें हम डालते हैं प्लेट्स। तो इसको हम ऊपर की तरफ डालेंगे आगे में, यहाँ से हम सिलाई लगाते हैं। तो देखिए ये उठाएंगे इसको यहाँ से इस तरीके से।
यहाँ पे इस तरीके से मिलाते हुए उठाना है और सिलाई लगाते जाना है। ऊपर की तरफ से हमें लेना है। ये देखिए दो हमने डाला। फिर इसी तरीके से प्लेट्स डालेंगे तो हमारी खजूरी बनते जाएगी। तो बनाकर दिखाते हैं। हम लेते जाएंगे और डालते जाएंगे। तो इधर साइड हमने दे दिया। तो यहाँ से हम आसन से एक बित्ता छोड़ते हुए खजूरी बनाएंगे और फिर नीचे से भी एक बित्ता छोड़ते हुए। तो यहाँ इस तरीके से बन गया। अब दूसरे पल्ला का बनाते हैं। अब पीछे साइड का हम नीचे की तरफ से बनाएंगे। ये देखिए वही तीन तीन इंच पे हमने कट कट का निशान लगा लिया हुआ है, उसी पे हम बनाते जाएंगे। देखिए यहाँ पे हम तीन तीन इंच पे कट का छोटे छोटे नोट्स लगा लिए हुए हैं, उसी तरीके से हमें बनाते जाना है। इसी तरीके से बनाते जाना है नीचे की तरफ। फिर हम इधर उसी तरीके से डाल देंगे यहाँ। तो यहाँ पे हमने पूरे में लगा दिया। अब इसको फिट करते हैं। फिटिंग तो पोचा का साइज आप देख लीजिएगा, आप कितना साइज का पहनते हो उतना आप इसको फिट करिए। हम हाफ हाफ इंच दबाते हुए पूरे को सिलाई लगा देंगे। हाफ हाफ इंच पकड़ते हुए इस तरीके से मिलाते हुए सिलाई लगाते जाएंगे। ये देखिए इसी तरीके से सिलाई लगाते जाना, इस तरीके से फिटिंग करते जाना है।
तो हमने एक साइड का बना लिया, सेम इसी तरह दूसरे साइड का बनाते हैं। तो हमने दूसरे साइड का बना लिया है। अब इस पे भी सिलाई लगाते हैं। बना के हम इसको भी सिलाई लगा लेते हैं। खजूरी बन गया है। पूरे सलवार को सो करके दिखाते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस टाइप से खजूरी सलवार, ये देखिए इस टाइप से खजूरी सलवार ये तैयार है। तो बहुत प्यारा लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है बताइएगा। देखिए इसी टाइप से हम खजूरी सलवार में चुनट लगाते हैं। तो ये हमारी हो गई रेडी। तो अब पूरे मैं पहनकर शो करके दिखाऊंगी कि पहनने के बाद कैसी लगती है ये सलवार। देखिए इस टाइप से चुनट दिलाकर रेडी है। तो चलिए मैं पूरे को पहनकर शो करके दिखाती हूँ।
खजूरी सलवार तैयार है। तो देखिए कितना प्यारा लग रहा है। इसी टाइप से आप भी चून देकर बना सकते हैं। तीन मीटर, चार मीटर, पाँच मीटर कपड़े में भी आप बना सकते हैं, वो आप पे डिपेंड है। तो ये हमारा फ्रंट साइड का है, तो कितना प्यारा लग रहा है। ये आप टी शर्ट पे, कुर्ती पे, किसी भी चीज़ पे पहन सकते हो, वेयर कर सकते हो। तो ये मेरा फ्रंट का है। मैं बैक से दिखाती हूँ। तो देखिए बैक से कैसा लग रहा है। इस टाइप से खजूरी सलवार, ये बैक का हो गया, ये साइड का हो गया। तो बहुत प्यारा लगता है। इस पर आप कोई भी चीज़ पहन सकते हो। तो ये देखिए ये लटकता बिल्कुल भी नहीं है। ये काफ़ी कमेंट्स आती है कि ये हमारा बिल्कुल लटकने लगता है, अच्छा नहीं लगता है। तो इस टाइप से अगर आप बनाएंगे तो आपकी सलवार बिल्कुल लटकेगी भी नहीं है, बहुत खूबसूरत बनेगी। तो मेरी ये सलवार कैसी लगी आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं सब साइड से घूम घूम कर इधर देखिए, इधर से भी बहुत प्यारा लग रहा है। तो I hope आज की ये खजूरी सलवार की कटिंग स्टिचिंग आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को करना है लाइक, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को करना है सब्सक्राइब, कुछ पूछना है तो नीचे करना है कमेंट। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कोई और डिज़ाइन लेकर। जब तक के लिए बाय बाय ऑल।